खेल प्रेमियो के लिए बेहत चौकाने वाली खबर सामने आ रही है। रूस के महान चेस प्लेयर गैरी कासपरोव को आतंकी घोशित कर दिया गया है। रूस ने आतंकी और कटर पंतियों के लिस्ट चारी की है, इस लिस्ट में गैरी को भी रखा गया है। रूस की गैरी ने 2014 में रूस चोड़ दिया था और काफी समय से वो अमेरिका में रह रही है। उनके पूरी दुनिया में करोडो प्रशन सक हैं, उन्हें आतंकी घोशित करने का फैसला सभी फैंस के लिए शौकिंग है। रूस की वित्य निगरानी वाली एजिंसी ने उन्हें इस लिस्ट में शामिल किया है। इसमें शामिल लोगों की बैंक से लेंदेन पर लिमिट लग जाती है। उन्हें अब इसके लिए सरकारी एजिंसियों से इजाज़त लेनी पड़ेगी। आपको बता दे कि कास्परोव ने अपनी नई पहचान एक राजनेता के तोर पर भी स्थापित की है। गैरी कास्परोव विश्व विजेता चेस प्लेयर रहे हैं। इसके अलावा वो लेखक और राजनेता भी रहे हैं। गैरी ने महस 6 साल की उम्र में चेस खेलना शुरू कर दिया था और सिर्फ 16 साल की उम्र में वो इंटरनेशनल चेंपियनशिप चीट गए थे। 13 अप्रेल 1963 में सोवित संके अजर्बैजान में जनमे कास्परोव 1980 में ब्रेंड मास्टर बन गए। 1985 में एंटोली कारपोर्फ को हराकर वो चेस में वर्ल्ड चैंपियन बनी। 1985 से 1993 तक गैरी चेस में ने विर्वाद वर्ल्ड चैंपियन रहे। करें 20 साल तक दुनिया के नंबर वन प्लेयर रहे यही नहीं कास्परोव से मुकाबले के लिए IBM ने कई साल मेहनत के करके AI इंटेलिजन्स वाला केंप्यूटर बनाया। 1996 में गैरी और कम्प्यूटर के बीच चेस मुकाबला हुआ था यह संभवता दुनिया में पहली बार था जब एक इंसान और कम्प्यूटर में चेस का टूर्णामेंट हुआ। यंकि साल 1992 में सोव्यत संग के विगर्टन के साथ ही कास्परोव रूस में रहने लगे थे। कास्परोव को भी जान का खत्रा था उन्होंने 2014 में रूस छोड़ दिया था और क्रो एशिया में रहने लगे। रूस और युक्रेन युद्ध को लेकर भी कास्परोव ने पुतिन सरकार के खुब आलूचना की थी। यहां तक की कास्परोव ने कह दिया था कि रूस में लोकतांत्रिक परिवर्तन लाने के लिए युक्रेन को मौस्को को हराने के आवश रखता है। उससे इस फैसले को जोड़ कर देखा जा रहा है।